तो आपके माइंड में कभी ना कभी ये क्वेश्चन तो आया होगा कि यहाँ पे बेंटन के शो में हमें देखने को मिला कि Vilgax जो बेंटन की ओमनिट्रिक्स के पीछे रहता था ताकि वो उसे हासिल करके अपनी एक आर्मी बना ले, लेकिन कभी भी Vilgax ने अल्टीमेट्रिक्स को हासिल करने की कोशिश ही नहीं की थी। बेंटन अल्टीमेट एलियन की पूरी सीरीज में कभी भी Vilgax ने ये ट्राई ही नहीं किया था कि वो अल्टीमेट्रिक्स को हासिल करे। और बेंटन अल्टीमेट एलियन में तो Vilgax की अपीयरेंस ही थोड़ी सी देखने को मिली थी जब वो डैगन के साथ हमें अपेयर होते हुए दिखाई दिया था। तो आखिर इसके पीछे का फंडा क्या है कि Vilgax कभी भी अल्टीमेट्रिक्स को पाना ही नहीं चाहता था और अल्टीमेट एलियंस में Vilgax की अपीयरेंस क्यों नहीं देखने को मिली। तो अगर आप लोग भी इस क्वेश्चन का आंसर जानना चाहते हो तो इस वीडियो को एंड तक देखना। अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको फ्यूचर में ऐसी और भी अमेजिंग वीडियोस देखने को मिलती रहे। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज की हमारी इस ऑसम वीडियो को। तो बेंटन अल्टीमेट एलियन में Vilgax जो है अल्टीमेट्रिक्स के पीछे क्यों नहीं पड़ा, उसका सबसे बड़ा रीजन मैं आपको बता देता हूँ कि Vilgax जो है बेंटन एलियन फोर्स में बुरी तरह से पिटा था बैन से, जिसकी वजह से बेंटन अल्टीमेट एलियन में जो है Vilgax ठीक ही नहीं हो पाया था। बाद में एस्क्लोन की पावर की वजह से Vilgax की पूरी बॉडी ठीक हुई। उसके बाद हमें देखने को मिला कि Vilgax डैगन का चेला बन गया ताकि वो उसकी पावर को हासिल कर ले। तो ये वो रीजन था जिसकी वजह से बेंटन अल्टीमेट एलियन में Vilgax की अपीयरेंस हमें ज्यादा कुछ नहीं देखने को मिली। Vilgax के अलावा हमें बेंटन अल्टीमेट एलियन में काफी पावरफुल विलन देखने को मिले थे। चार्मकास्टर, ईओन, अल्टीमेट एग्रेगर, डैगन, ऐसे कुछ विलन्स देखने को मिले जो कि काफी ज्यादा पावरफुल थे। अब बात करते हैं कि जब बेंटन अल्टीमेट एलियंस में हमें देखने को मिला कि एल्बिडो ने अल्टीमेट्रिक्स को कंप्लीट तैयार किया था, हालांकि उसमें काफी सारे फॉल्ट्स थे, लेकिन फिर भी अल्टीमेट्रिक्स को एल्बिडो ने तैयार कर लिया था। तो Vilgax ने अल्टीमेट्रिक्स को हासिल करने की कोशिश क्यों नहीं की थी? अब इसके पीछे का अगर मैं आपको रीजन बताऊं तो आप लोगों को ये बात तो पता होगी कि बेंटन क्लासिक से ही Vilgax ये चाहता था कि वो एक अपनी पूरी आर्मी बनाए, और हमें देखने को मिला कि बेंटन के शो में जो अल्टीमेट्रिक्स एल्बिडो ने कंप्लीट तैयार की थी, जिसे एजमत ने पहले थर्टी परसेंट तैयार किया था, वो गाइस पूरी तरह से कंप्लीट नहीं हो पाई थी, यानी कि ओमनिट्रिक्स की तरह वो बेटर नहीं थी। हमें पता कि ओमनिट्रिक्स में ज्यादा कुछ फॉल्ट्स नहीं थे क्योंकि उसे एजमत ने काफी सारी टेक्नोलॉजी का यूज करके बनाया था और काफी ज्यादा सिक्योर बनाया था, जबकि अल्टीमेट्रिक्स बिल्कुल भी सिक्योर नहीं थी, उसे कोई भी हैक कर सकता था और वो Vilgax की पूरी की पूरी आर्मी को कभी ट्रांसफॉर्म ही नहीं कर पाती, क्योंकि बेंटन एलियन फोर्स में जो है डीएनए एलियंस के डीएनए को चेंज कर दिया था, क्योंकि बेंटन एलियन फोर्स में हाइब्रिड्स के पूरे डीएनए को ओमनिट्रिक्स ने चेंज कर दिया था, जबकि अल्टीमेट्रिक्स ऐसा कुछ कर भी नहीं सकती, वो किसी भी ह्यूमन को दोबारा से ठीक नहीं कर सकती जब वो डीएनए एलियन में ट्रांसफॉर्म हुआ हो। और ये बात Vilgax भी कहीं ना कहीं जानता था कि अगर वो अल्टीमेट्रिक्स को हासिल करता है तो यहाँ पे उसकी पूरी आर्मी कभी ट्रांसफॉर्म ही नहीं हो पाएगी, क्योंकि उसे पता था कि अल्टीमेट्रिक्स में काफी सारे ग्लिच है जिसकी वजह से एल्बिडो जो है इसे यूज कर सकता है, काफी पावरफुल एलियन में ट्रांसफॉर्म हो सकता है, लेकिन Vilgax की पूरी आर्मी को अल्टीमेट्रिक्स ट्रांसफॉर्म नहीं कर सकती। ये था वो रीजन जिसकी वजह से Vilgax कभी अल्टीमेट्रिक्स के पीछे पड़ा ही नहीं था, क्योंकि उसे इस बात का पता था कि अल्टीमेट्रिक्स जो है ज्यादा कुछ काम की नहीं है। तो उम्मीद करते हैं कि अब आपको आपके क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा कि यहाँ पे Vilgax क्यों अल्टीमेट्रिक्स को पाना नहीं चाहता था। और वीडियो को देख के आपके माइंड में अगर कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप लोग नीचे कमेंट करके बता देना, मैं आपको रिप्लाई दे दूंगा। तो आज की हमारी ये वाली वीडियो यहीं तक थी। अगर आप लोग को वीडियो समझ में आ गई है तो वीडियो को लाइक करके हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि आपको फ्यूचर में ऐसी और भी अमेजिंग वीडियो देखने को मिलती रहे। तो चलिए फिर मैं मिलूंगा आपसे हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग पहले अपलोड की गई सारी वीडियोस देख लेना, वो काफी ज्यादा औसम है, एक बार चेकआउट जरूर करना।